नमस्कार आप देख रहे हैं दफुल जड़ी और मैं शुती इलेक्ट्रोनिक का टेसला और स्पेस एक्स के सीओ एलन मस्क जल्दी भारत में अपनी नई कम्पनी स्टारलिंग के जरिये लोगों को ब्रॉडबेंड याने इंटरनेट की सेवा शुरू करने के विचार में थी लेकिन भारत सरकार ने स्टारलिंग के इन एरादों पर पानी फेर दिया आखे भारत सरकार के डिपार्टमेंट और टेलीकॉम ने स्टारलिंग पर रोग क्यों लगए इसका क्या कारण है और स्टारलिंग कमपनी क्या है यह क्या काम करती है सबसे पहले बात करते हैं स्टारलिंग कमपनी क्या है और यह कैसे काम करती है स्टारलिंग एलन मस्क की कमपनी स्पेस एक्स का एक ड्रीम प्रोजेक्ट है जो सैटलाइट आधारत इंटरनेट सेवा उपलब्ध कराने का काम करती है एलन मस्क ने साल 2015 में इस सर्विस का एलान किया था इसके लिए एलन मस्क की कमपनी स्पेस एक्स ने नवंबर 2019 में एक सैटलाइट भी लौच की है बीटा प्रोग्राम के जरिये कमपनी ने 2020 में कुछ लोगों को सर्विस भी उपलब्ध कराई थी अब यह कमपनी भारत में अपना व्यापार शुरू करने जा रही है और इसके तहत उसने बुकिंग भी शुरू करती है स्टारलिंग कमपनी का कहना है कि उसने भारत में लौच से पहले 5000 से अधिक प्री ओर्डर मिले है कमपनी प्रती ग्रहत 99 डॉलर या 7350 रुपे ले रहे हैं और बीटा चरण में 50 से 1500 मेगा बेट प्रती सेकेंड की डेटा गतीद देने का दावा करती है यहां हम आपको बीटा प्रोग्राम का मतलब बता देते हैं स्टारलिंग के अधिकांज कस्टमर बीटा प्रोग्राम का लाब उठाते हैं या बीटा वर्दन दुनिया के दूर दराज इलाकों में भी काम करता है जहां आम इंटरनेट की सेवा नहीं मिलती या जहां इंटरनेट कमपनियों के टावर नहीं है जिन इलाकों में इंटरनेट की सेवा काफी धीमी है वहाँ एलन मस्क की स्टारलिंग सेटलाइट के जरिये तेज इंटरनेट की सेवा देती है इसलिए Starlink Company भारत के ग्रामीर छेदर और दूर दराज के इलाकों को टार्गेट कर रही है बीटा प्रोग्राम को लेने के लिए कस्टमर्स को 36,440 रुपए देने होंगे फिर करेट 7,000 रुपए मासे किराया लगेगा यानि Starlink की सर्विस काफी मेहनी है जब आप आम ब्रोडबेंड लगाते होंगे तो आम तरपर आपको कुछ प्रात्मिक चीज़े मिलती होंगे लेकिन क्या आपको पता है कि इतना पैसा लेने के बाद Starlink Company आपको साथ में क्या सामान देगी आए हम आपको बताते हैं Starlink Internet Service द्वारा कस्टमर को एक किट दी जाती है इस किट में एक यूजर टर्मिनल होता है जिसे DC Mac Flat Face कहते हैं इसके साथ ही कस्टमर को एक Wi-Fi router, केबल, एक power supply और mounting tripod दिया जाता है अब बात करते हैं या कंपनी काम कैसे करती है Starlink Internet के लिए धर्ती के निचलिक अक्षाओं में भ्रमण कर रहे सैटलाइट का इस्तमाल करता है कंपनी अपने SpaceX Falcon 9 rocket के जरिये इन सैटलाइट को स्पेस में भेजती है जू 2021 तर कंपनी के पास 1500 से अधिक सैटलाइट थी या काफी हद तक TV केबल सर्विस तकनीक पर काम करता है इस इंटरनेट के लिए पहले यूजर को एक डिश लगाना होता है जो मीनी सैटलाइट से सिगनल रिसीव करता है इस इंटरनेट से ओनलाइन बफरिंग, गेमिंग और वीडियो कॉलिंग की सुविधाएं बहतर की जा सकती है लेकिन भारत सरकार ने स्टारलिंग इंटरनेट कंपनी पर फिरहाल व्यापार करने पर रोक लगाती है सरकार की ओर से इस पर तर्ग दिया गया है कि स्टारलिंग कंपनी को भारत सरकार ज्वारा अभी तक देश में सैटलाइट इंटरनेट उपलब्ध कराने में लाइसेंस नहीं दिया गया है ऐसे में देश की जनता से अपीर की गई है कि वे स्टार लिंग का सब्स्क्रिप्शन नहीं खरी देंगे, उन्हें नुकसान उठाना पड़ सकता है Department of Telecom की और से जारी किये गई बयान में कहा गया है कि स्टार लिंग कमपणी ने लोगों को सब्स्क्रिप्शन उपलद कराने के लिए रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की मनजूरी लेना उन्हें चाहिए जो उन्होंने अभीता नहीं ली है तो आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी अपनी प्रतिक्रिया सुझाओ हमें कमेंट करके जरूर बताइए और साथी साथ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिए और मुझे दीजे जासत धन्यवार